नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू का पहले कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से समझ लीजिए आप लोग। कह रहा Asuitcasewithmeasures, ये सब डायग्राम मत देखो, ये गलती से ऊपर का आ गया है, उसको छोड़ो आप। अब क्वेश्चन देखो, कह रहा है कि a suitcase with measure 80 centimeter into 48 centimeter into 24 centimeter is to be covered with a tarpaulin cloth. How many meters of tarpaulin of width 96 centimeters required to cover 100 such suitcase? अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, देखिए पहले कॉन्सेप्ट समझो। देखो बच्चों, आपके पास एक suitcase है, ठीक, एक नहीं है 100 है। पहले मैं एक suitcase ले रहा हूं, ये एक suitcase है मेरे पास। अरे भाई मान लो ये suitcase है, ठीक। तो suitcase का शेप कैसा है बताओ, क्यूबॉइड है कि नहीं बताओ? हाँ, suitcase का शेप कैसा है, क्यूबॉइड है, लेंथ, ब्रेथ और ये हाइट है, ठीक। तो वन क्यूबॉइड पहले मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं, मतलब वन suitcase पहले मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं, ठीक। तो देखिए एक suitcase आपको कैसा दिखाई पड़ेगा, कुछ इस तरीके से, यहां पर देखिएगा जरा, ठीक है। ये वन suitcase की पिक्चर है, अरे भाई मान लो suitcase है ये, ठीक है। सो इसकी लेंथ, ब्रेथ, हाइट आपको देके रखा हुआ है क्वेश्चन में, तो आप इसका टोटल सरफेस एरिया निकाल सकते हो, क्योंकि क्यूबॉइड का टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला आपको पता ही है, ठीक। तो ये हो गया लेंथ, ये हो गया इसका ब्रेथ, ठीक, और ये हो गई इसकी हाइट, ठीक है स्टूडेंट्स। एल की वैल्यू कितनी देख रखी है, ये जो डायमेंशंस है ना, यही लेंथ ब्रेथ हाइट होते हैं, यानी कि लेंथ कितनी है आपकी 80 सेंटीमीटर, ये एल होता है, ये बी होता है, ये एच होता है, L B H. So length कितनी है 80 सेंटीमीटर है, और ब्रेथ कितनी है, ये ब्रेथ कितनी है, ब्रेथ है आपकी 48 सेंटीमीटर, और हाइट कितनी है बच्चों, ये वाली हाइट कितनी है आपकी, हाइट है आपकी 24 सेंटीमीटर, ठीक है स्टूडेंट्स। लेंथ ब्रेथ हाइट यहां पर आपको देके रखा हो। अब सुनो, कह रहा है कि ये जो suitcase है ना, इसको कवर करना है tarpaulin, अरे कोई कपड़ा है, कपड़े से इसको कवर करना है। अब एक बात बताओ, जब इसको कपड़े से कवर करोगे तो एक suitcase पे कितना कपड़ा लगेगा? कपड़ा लगाओ ना इसके ऊपर, ये ऐसे इसको क्लोथ से कवर कर दो, तो जितना इसका टोटल सरफेस एरिया है उतना ही तो क्लोथ लगेगा। भाई यहाँ क्लोथ लगेगा, यहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा, इसके टोटल सिक्स फेसेस हैं, तो इसके सिक्स रेक्टेंगुलर फेसेस पे क्लोथ लग जाएगा, ठीक है। अच्छा ठीक है, बहुत बढ़िया। अब सुनो, ये जो कपड़ा आप लगा रहे हो ये किसी थान में से काट के लगा रहे हो, मतलब समझो थान क्या होती है सर? देखो बच्चों आजकल तो रेडीमेड कपड़े आते हैं ना, आप पापा मम्मी से अपने पूछना, जो पुराने जमाने में कपड़े होते थे थान निकलती थी। हाँ, थान का मतलब एक बंडल होता था, और इस तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा समझिएगा इस कॉन्सेप्ट को, नहीं तो आपको कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आएगा। ये देखिए, ये देखिए, ये एक कपड़े का बंडल होता था ऐसे, ठीक, ये खूब सारा कपड़ा इसमें लपेटा होता था। फिर आप जाओगे बोलोगे भैया कपड़ा दे दो, तो जब वो कपड़ा देता था तो ये थान, इसको थान बोलते हैं, इसमें थान में से कपड़ा ऐसे निकालता था रोल करके, जितना वो रोल करके खींचता जाएगा उतना लंबा ऐसे कपड़ा निकलता जाएगा। कपड़े की विड्थ तो सेम रहती है, लेकिन कपड़े की लेंथ चेंज होती रहती है। यस सर, कॉपी में नोट लगाएं।
भाई ये देखो ना, कपड़ा जब वो आपको काट के देगा तो वो इतना कपड़ा भी दे सकता है, वो इतना कपड़ा भी दे सकता है, वो इतना भी, तो देख रहे हो आप। और अब तो कागज छोटा पड़ गया, लेकिन और ऐसे लेंथ ऐसे निकल सकती। इसकी विड्थ, कपड़े की चौड़ाई तो फिक्स रहती थी, लेकिन लेंथ चेंज होती जाती थी। और सुनो बच्चों, जैसे ही जैसे लेंथ इसकी चेंज होती जाएगी वैसे वैसे एरिया बढ़ता जाएगा। खुद दिमाग लगाओ, खुद दिमाग लगाओ। कपड़ा मैंने उससे मांगा, उसने कहा भैया कपड़ा दे दो, हमने, हम उस, हमने कहा, उसने कहा भैया कितना देते हैं, हमने कहा दे दो कुछ, हमने बताया वन मीटर, तो वन मीटर हमने निकाला। फिर उसने बोला, फिर हमने बोला भैया टू मीटर दे दो, मान लो दूसरी बार गए टू मीटर, तो और ऐसे खोलेगा। तो देख रहे हो आप, जैसे जैसे लेंथ बढ़ाते हो, विड्थ तो भैया सेम है, लेंथ बढ़ाने से एरिया बढ़ता चला जा रहा है, ठीक। अगर आप छोटी सी लेंथ लोगे, अगर आप छोटी सी लेंथ लोगे, ये थोड़ी सी लेंथ ली आपने, थोड़ा सा खोला तो इतना ही एरिया नहीं मिलेगा आपको, और लेंथ का लोगे तो और ज्यादा एरिया मिलेगा। यानी कि बच्चों विड्थ तो फिक्स है, लेंथ यहाँ चेंज हो रही है, यानी कि जो कपड़ा इसमें से निकल रहा है थान में से, उसकी लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना ज्यादा एरिया का कपड़ा आपको मिलेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, जितनी ज्यादा लेंथ लेके जाओगे उतना ज्यादा एरिया आपको मिलेगा। यानी कि ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, एरिया ऑफ दिस क्लोथ, ठीक, area of this cloth depends on, depends on, depends on, on the length, on the length L, ठीक, लेंथ को हमने एल से दिखाया, कपड़े की लंबाई कितनी एल है, because, because the width, width is fix, width इसकी नहीं चेंज होती है, ठीक है ना। ओके, अब सुनो ध्यान से, जो कपड़ा निकल के आएगा, ठीक है स्टूडेंट्स, जो कपड़ा निकल के आएगा वो इस तरीके से होगा। लेंथ और बढ़ा दोगे तो इस तरीके से दिखाई पड़ेगा, लेंथ और बढ़ा दोगे तो इस तरीके से दिखाई पड़ेगा। देख रहे हो, ये देखो विड्थ तो इसकी फिक्स हो गई, ठीक, लेंथ बढ़ाई एरिया बढ़ गया, ये सरफेस एरिया बढ़ गया, लेंथ बढ़ाई एरिया बढ़ गया, लेंथ बढ़ाई एरिया बढ़ गया, ठीक है ना। ओके स्टूडेंट्स, तो मान लो हम इतना कपड़ा लेके आते हैं और इस कपड़े की लेंथ कितनी है, इस कपड़े की लेंथ है एल, कितनी है एल, ओके, और इसकी विड्थ फिक्स हो गई, जाके पढ़ लो, कह रहा है tarpaulin ऑफ विड्थ 96, तो विड्थ तो फिक्स हो गई, ठीक, विड्थ हो गई इसकी फिक्स। अब जब ये कपड़ा आप काट के लेके आओगे तो इसकी लंबाई कितनी है आपको नहीं पता है, ठीक, लेकिन कपड़ा का शेप कैसा लग रहा है, रेक्टेंगुलर। सुन लो ध्यान से, जितनी भी लेंथ का कपड़ा काट के लेके आओगे इससे आपको 100 सूटकेस कवर करने, आई रिपीट, इससे आपको 100 सूटकेस कवर करने, पढ़ लीजिए। कह रहा है कि एक सूटकेस का डायमेंशन, ये लेंथ डायमेंशन मतलब measurement, length into breadth into height, एक सूटकेस का ये डायमेंशन है। कह रहा है how many metres of tarpaulin, यानी कि कितने मीटर tarpaulin का लेंथ लगेगा, जिसकी विड्थ कितनी है, जिसकी विड्थ 96 है, is required to cover 100 such suitcase. ऐसे 100 सूट, सूटकेस को कवर करने के लिए कितना लंबा कपड़ा लेके आओगे ये आपको बताना है, यानी कि एल की वैल्यू बतानी है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, आपको एल की वैल्यू बतानी है, ठीक है स्टूडेंट्स, और एल की वैल्यू आपको बतानी है किसमें, मीटर्स में। ये एल की वैल्यू बतानी है, मीटर्स में बतानी है, लेकिन हम क्या करेंगे, क्योंकि पूरा क्वेश्चन अभी सेंटीमीटर में चल रहा है, इसकी विड्थ सेंटीमीटर में, ठीक, लेंथ ब्रेथ हाइट suitcase का सेंटीमीटर में देके रखा हुआ है। तो हम एक काम करेंगे, पहले हम लेंथ को सेंटीमीटर में निकाल लेंगे, टेंशन मत लो, पहले हम लेंथ को सेंटीमीटर में निकाल लेंगे, जो आंसर आएगा हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो मीटर में आ जाएगा। तो अभी टेंशन मत लो, अभी हम क्या करेंगे, हमारा टारगेट क्या है, सिंपली हम पहले तो लेंथ को निकालेंगे सेंटीमीटर में, उसके बाद हम जो भी आंसर आएगा उसको हम क्या करेंगे, डिवाइडेड बाय हंड्रेड करेंगे, डिवाइडेड बाय हंड्रेड करेंगे तो हमारी जो लेंथ है वो एल इन मीटर्स आ जाएगी, एल इन मीटर यानी कि लेंथ इन मीटर, मीटर में हमारी लेंथ आ जाएगी। तो ये हमारा प्रोसेस है। अब सुन लो, अब ये जो कपड़ा है सुन लो ध्यान से, इसका कपड़े का एरिया जो है वो कैसे निकालोगे, लेंथ इनटू में ब्रेथ, ब्रेथ कितनी 96, ये लेंथ है ये ब्रेथ। अब ये जो कपड़ा है भाई, ये कपड़ा कहां लगता है, हंड्रेड सूट केस पे। यस सर, मतलब समझो कि एक सूटकेस का एरिया निकाल लो आप, एक सूटकेस पे कितना कपड़ा लगेगा, यानी कि एक सूटकेस का टोटल सरफेस एरिया निकाल लो। ये एक सूटकेस है, एक सूटकेस का टोटल सरफेस एरिया निकाल के उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो कपड़े का एरिया आ जाएगा। ध्यान सुन लो, एक बार तो जो tarpaulin वाला क्लोथ है उसका एरिया यहां से निकाल सकते हो, कितना, एल इंटू बी आ जाएगा। ठीक, सुन लो, निकाल के दिखा देना हूं, सुन लो आराम आराम से। देखो यहां पे हमने बोला कि भाई एरिया ऑफ दिस, ये जो बना हुआ है कपड़ा दिस, अब मैं tarpaulin tarpaulin नहीं लिख रहा हूं, ठीक है, tarpaulin मैं सिंपल क्लोथ लिख रहा हूं, दिस क्लोथ, ये जो क्लोथ है इसका एरिया बताओ देख के कितना आ जाएगा, L into ninety six, L into ninety six, ठीक भाई चेक कर लो ना, लेंथ इंटू ब्रेथ, ये टोटल एरिया है। ठीक, ये जो एरिया होगा ये एरिया हो जाएगा किसके equal, area total surface area of hundred suitcase. Yes sir, क्योंकि सर यही कपड़ा तो हंड्रेड सूटकेस पे लग रहा है ना, एक सूटकेस पे लगाओगे पहले, ये कपड़ा बाजार से खरीद के लाए हो एल मीटर लेंथ का, एल की वैल्यू नहीं पता, पता चलेगी रुक जाओ, ठीक, ये बाजार से खरीद के लाओ, इसमें से कुछ कट करके लगाओगे, एक सूटकेस किनारे कर दिया, फिर कुछ कट करके लगाओगे, दूसरा सूटकेस किनारे हो गया, फिर कुछ कुछ कट करके लगाओगे, तीसरा सूटकेस, इस तरीके से हंड्रेड सूटकेस को आपको कवर करना है। यानी कि ध्यान समझो जरा, हमने पहले निकाला क्या, cloth required for one suitcase, ध्यान से चेक करना बच्चों, cloth required for for one suitcase, एक सूटकेस के लिए क्लोथ कितना रिक्वायर्ड होगा, तो जवाब है एक सूटकेस को पूरा कवर करना है, तो पूरा कवर करने का मतलब एक सूटकेस का टोटल सरफेस एरिया निकाल लो। ये टोटल सरफेस एरिया फॉर्मूला क्या होता है टोटल सरफेस एरिया का, क्यूबॉइड का, ये होता है two into in the bracket length into breadth और प्लस ब्रेथ इंटू हाइट और प्लस हाइट इंटू लेंथ। अब तो याद होना चाहिए, two in the bracket L into B plus B into H plus H into L, निकाल लो। So two into in the bracket L into B, L कितना है बच्चों एट्टी, सो एट्टी इंटू में बी, बी कितना आपका फोर्टी एट, ओके, और plus B into H, B की जगह हम कितना रखेंगे, बी की जगह हम रखेंगे कितना फोर्टी एट, ओके, सो बी की जगह हम रखेंगे 48 इंटू में एच, एच कितना रखेंगे हम, एच रखेंगे 24, ओके, और plus H into L, H की जगह हम कितना रखेंगे 24 और इंटू में एल, एल कितना है 80 है, ये लीजिए, ठीक, ओके। देखिए एल इंटू बी यानी कि 80 into 48 plus B into H यानी कि 48 into 24 plus H into L यानी कि 24 इंटू 80, ओके। तो ये एरिया आएगा आपका सेंटीमीटर स्क्वायर में, ये एरिया आ जाएगा आपका किसमें, सेंटीमीटर स्क्वायर में, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो तो यहाँ से आ जाएगा 2 इन द ब्रैकेट, अब सॉल्व करो इसको, 48 इंटू 8 कितना होता है, 48 को 8 से मल्टीप्लाई कर देना और पीछे एक जीरो लगा लगा देंगे, 8 8 ज़ा होता है 64, 6 जाएगा, 8 4 ज़ा 32 प्लस 6 38, 384 आ गया। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके कितना आ गया 384, और ये वाला जीरो यहाँ चिपका देना, भूल मत जाना, प्लस 48 इंटू 24 करिए, 48 इंटू 24 करिए, 4 8 ज़ा 32, 3 4 4 ज़ा 16 प्लस 3 होता है 19, फिर क्रॉस लगाएंगे और मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक। नाउ अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, टू एट ज़ा होता है 16, 1 टू फोर ज़ा एट प्लस वन नाइन, ये लीजिए 2 नाइन प्लस सिक्स फिफ्टीन, वन जाएगा, नाइन प्लस वन टेन इलेवन, ये लीजिए इलेवन हंड्रेड फिफ्टी टू आ गया, यहाँ पे आ गया कितना 1152 आ गया, और प्लस लास्ट में क्या करेंगे 24 इंटू एट कर दो और पीछे एक जीरो लगा दो, सो 24 इंटू एट कर देंगे। ये मल्टीप्लाई एक बार फिर से चेक कर लेना, नहीं गलत हो जाएगा, ठीक, वैसे तो सही किया है, टेंशन मत लो, ठीक। चलो 24 इंटू एट कर ले रहे हैं, जो आंसर आएगा उसमें जीरो लगा देंगे, एट फोर दा थर्टी टू, थ्री एट टू दा सिक्सटीन प्लस थ्री कितना होता है नाइनटीन, सो वन नाइन कितना आ रहा है 192, और ये वाला जीरो भूल मत जाना, ये लो, ठीक। अब इन तीनों को ऐड कर दो, जो आंसर आएगा उसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इन तीनों को ऐड कर दीजिए फटाफट। चलिए क्या क्या है आपके पास, यहाँ से आपके पास 3840 और प्लस 1152, 1152 और प्लस में क्या है 1920, 1920, लीजिए ऐड कर दीजिए, 2 प्लस 0 प्लस 0 2 आ जाएगा, 5 प्लस 4 9, 9 प्लस 2 11, 1 जाएगा यहाँ 8 प्लस 1 9, 9 प्लस 1 10 प्लस 9 19, 1 जाएगा 3 प्लस 1 4 प्लस 1 5 प्लस 1 6, ये लीजिए कितना आ गया, यहाँ से आ गया 2 इंटू और ब्रैकेट में इन तीनों का सम करके कितना आ रहा है 6912, तो 6912। अब हम क्या करेंगे 6912 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक। तो यहाँ पे मैं आपको करके दिखा देता हूँ, देखिए 6912 को हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू नाइन ज़ा एटीन होता है, वन जाएगा टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, ठीक है, चेक कर लो, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू नाइन ज़ा एटीन, वन टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन, यानी कितना आ गया थर्टीन हंड्रेड एट्टी, कितना आ गया, अ, ये आ गया 13,824 क्या सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ध्यान से चेक करो बच्चों, अ, ये वन सूट केस के लिए इतना एरिया लगेगा, ठीक। तो 100 सूट केस के लिए कितना एरिया का कपड़ा लगेगा, क्लोथ required for 100 such suitcase, 100 such suitcases, ठीक। क्या करेंगे, एक सूटकेस का एरिया कितना आया है चेक कर लो, वन सूटकेस का टोटल सरफेस एरिया कितना आया है, thirteen thousand eight hundred twenty four, thirteen thousand eight hundred twenty four centimetre square, ठीक, thirteen thousand eight hundred twenty four centimetre square. ये एक सूटकेस का, हंड्रेड का निकालने के लिए इसको हंड्रेड से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई। सो हंड्रेड से करो मल्टीप्लाई तो पीछे टू जीरोस लग जाएंगे, यानी कि कितना आ जाएगा one three eight two four double zero centimetre square. ये लीजिए। अब बच्चों हंड्रेड सूटकेस पे इतना इतना सेंटीमीटर स्क्वायर का कपड़ा चाहिए। ये कपड़ा कहां से आ रहा है, ये कपड़ा यही से तो आ रहा है, यही तो है ये कपड़ा, ठीक है, एल इंटू बी। और ध्यान सुनो, यहां मैंने लेंथ को सेंटीमीटर में माना है, भैया सुन लो ध्यान से, मैंने कहा है कि अभी मैं लेंथ को किसमें मान रहा हूं, सेंटीमीटर में, ठीक, क्योंकि ब्रेथ दी है सेंटीमीटर में। तो ये जो एरिया आया है, एरिया मैंने इसका निकाला है कितना, एरिया मैंने कितना निकाला है, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो ये एरिया आ रहा है किसमें, सेंटीमीटर स्क्वायर में आ रहा है, याद रखिएगा। यानी कि लेंथ मेरी निकल के आएगी किसमें, अभी सेंटीमीटर में। हंड्रेड से डिवाइड करूंगा तो मीटर में आएगा। सुनो ध्यान से, ये जो एरिया है सुन लो, और ये जो एरिया भाई ये इक्वली तो होंगे, ठीक, क्योंकि ये क्या है, एल इंटू नाइन्टी सिक्स क्या है, ये क्लोथ का एरिया है। जितना क्लोथ आप टोटल, जितने एरिया का क्लोथ आप खरीद के लेके आए थे बाजार से, भैया इसको ही तो हंड्रेड सूटकेस पे चढ़ाया है, तो आ तो यहीं से रहा है, यानी कि this area is equals to this area, तो इन दोनों को इक्वेट कर देंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। यानी कि यहां पर क्या होगा, area of cloth of length L centimetre, ठीक है, एल सेंटीमीटर हमने इसकी लेंथ मानी है ना, तो एल सेंटीमीटर लेंथ का जो क्लोथ है उसका जो एरिया होगा, ठीक, ये एरिया इक्वल हो जाएगा किसके, equal to area of, area of hundred, hundred suitcases. कोई पूछे क्यों किया ऐसा, तो कह देना भैया यही कपड़ा तो हमने काट काट के काट काट के हंड्रेड सूटकेस के ऊपर चढ़ाया हुआ है ना। अब यहां से देखो, area of cloth of L centimetre, इसका एरिया कितना था, पीछे से जाके देख लो, 96 इंटू एल था, चेक कर लीजिए कितना था इसका एरिया, 96 इंटू एल, यानी कि L into 96, okay, L into 96 भी आप लिख सकते हो उसको भाई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। तो एल इंटू 96 था और इक्वल टू में एरिया ऑफ 100 सूटकेस कितना था, यहां लिख दो, ये था आपका 138200, ये लीजिए, ठीक। अब बड़ा मजा आ जाएगा, यहां से एल आ जाएगा, एल इज इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, ये नंबर तो ऐसे ही रहेगा, यानी कि 1382400, ठीक है स्टूडेंट्स। और ये 96 आके यहाँ नीचे डिवाइड लगा देगा, 96 इधर मल्टीप्लाई था, इधर आके डिवाइड लगा देगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब इसको आप लोग थोड़ा सा सॉल्व कर लीजिए, कैसे करोगे देखो मैं आपको बताता हूँ कैसे करोगे। देखो इसको पता है आप क्या लिख लो, इसको आप लिख लो 138 टू फोर, ठीक, और डबल जीरो लगाए तो इंटू हंड्रेड कर दो। कुछ वो लोग बोलेंगे ये क्या कर दिया। सुनो भाई, आसान करने के लिए किया है, टेंशन क्यों ले रहे हो, आसान करने के लिए किया है, ठीक, समझो, आसान करने के लिए किया है। इन दोनों को फिर से मल्टीप्लाई करोगे वन थ्री एट टू फोर को हंड्रेड से, तो वापस इतना ही आ जाएगा one three eight two four double zero, ठीक, और नाइनटी सिक्स से डिवाइड किया है। अब सुनो, इतने को सॉल्व कर लो, ठीक, जो आंसर आ जाएगा उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, तो वन थ्री एट टू फोर को नाइनटी सिक्स से सॉल्व कर लो, ठीक, कर दें सॉल्व, आओ यहाँ पे कर देते हैं। वन थ्री एट टू फोर को आप नाइनटी नहीं नाइन्टी सिक्स से नीचे, नाइन्टी सिक्स से सीधे डिवाइड लगा दो, सो नाइन्टी सिक्स वन जा नाइन्टी सिक्स सीधे मैं डिवाइड लगा दे रहा हूँ, आप चाहो तो टू से काट भी सकते हो, ठीक। एट माइनस सिक्स कितना होता है, टू होता है, ठीक, और थर्टीन माइनस नाइन कितना होता है, फोर होता है। अब यहाँ से हम टू कॉपी करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये जाएगा कितने times, four times, okay. Four into ninety six कितना होता है, नाइन्टी सिक्स इंटू फोर होता है, देखो फोर सिक्स कितना होता है, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर और टू, फोर नाइन जा thirty six plus two thirty eight, okay, तो कितना आ जाएगा आपके पास थ्री हंड्रेड एट्टी फोर। तो यहाँ आ जाएगा आपके पास फोर टाइम्स ले जाएंगे ninety six into four three eighty four, twelve minus four होता है एट, यहाँ से वन चला गया तो वन बचेगा, और यहाँ से वन कैरी लेंगे, इलेवन माइनस एट होता है थ्री, यहाँ बचेगा थ्री, थ्री माइनस थ्री कुछ नहीं बचेगा, और यहाँ से हम कॉपी करेंगे और फिर से नाइन्टी सिक्स फोर का कितना होता है थ्री हंड्रेड एट्टी फोर होता है, रिमाइंडर आ जाएगा आपके पास जीरो। इसका मतलब ये है कि नाइन्टी सिक्स से अगर हम इस नंबर को डिवाइड करते हैं तो ये पूरा सॉल्यूशन कितना आ गया, वन फोर्टी फोर आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ आ जाएगा कितना वन फोर्टी फोर और इंटू में क्या बच गया हंड्रेड। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, यानी कि कितना आ गया one four four double zero centimetre. सुन लो, लेंथ आ गई है किसमें अभी, सेंटीमीटर में, थोड़ा ध्यान देंगे बच्चे, लेंथ आ गई है मेरी one four four double zero centimetre. अब आप खुद सोचो, क्या आप आंसर ऐसे दोगे? अगर वो ये नहीं भी बोलता क्वेश्चन में कि find the length in metres, तब भी आप मीटर में देते अपनी समझदारी से। कैसे बाजार में जाओगे कपड़ा लेने तो आप क्या उसको बोलोगे, आप बोलोगे भैया आ, मुझे ना फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड सेंटीमीटर का लेंथ का कपड़ा दे दो, ऐसा तो नहीं बोलोगे भाई, मीटर में ही बोलोगे ना, मीटर बड़ी यूनिट होती है लेंथ की। तो इसको हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे कैसे, L is equals to one four four double zero, ठीक, सेंटीमीटर को हम क्या करेंगे हंड्रेड से डिवाइड लगाएंगे तो ये यूनिट सीएम, सीएम की जगह हम एम लिख देंगे, मीटर में चेंज होगा, दो जीरो से दो जीरो कट गए, one forty four upon one यानी कि वन फोर्टी फोर। तो इस तरीके से बच्चों जो लेंथ है वो कितनी आ गई आपकी वन फोर्टी फोर मीटर्स, ओके। तो ये आपका आंसर है, ये लीजिए, ठीक। अब उसने आपसे क्वेश्चन क्या पूछा था, आपसे पूछा था कि how many metres of tarpaulin of width, तो हम आंसर लिखेंगे हाउ मैनी की जगह हम क्या कर देंगे, ये आंसर लिख रहे हैं, ठीक। 144 metres of tarpaulin of width 96 centimetres required to cover 100 such suitcase, ठीक है स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए।